हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू 5 मिनिट किचिन विश्च रद्धा हम रोज रोज एक ही टाइप का ब्रेकफास्ट खाते खाते बोर हो जाते हैं आज हम पनाते हैं कुछ इंट्रेस्टिंग और हेल्दी ब्रेकफास्ट ओट्स चीला और एक बात और इस वीडियो के एंड में हेल्थ टिप देखना ना भूले इंगीडियंट्स में वन वाउल रेगुलर रोट्स, हाव वाउल बेसन, 3-4 टेबल स्पून राइस फ्लोर, 3-4 टेबल स्पून दही, ओलेव ओल और आप कोकिंग ओल भी ले सकते हैं वेजीस में ब्रॉकली, केरेट और स्पिनिच, मसालों में किसी हुई अदरक, भुना हुआ जीरा पाउडर, दो बारीक कटी हुई हरी मिर्ची, फ्लैक सीट्स, अलसी और सॉल्ट एस पर टेस्ट सबसे पहले हम ओट्स फ्लार तयार करेंगे, इसके लिए मिक्सर जार में हम ओट्स को निकाल कर बारीक पीस लेंगे मैंने केरेट और ब्रॉकली को चॉप कर लिया है, इनको मिक्सर में निकाल लेंगे स्पिनिच और पानी मिला कर बारीक पीस लेंगे इस तरह mix करने से veggies आपस में अच्छे से mix हो जाती हैं और चीले का टेस्ट और भी बहतर हो जाता है अब एक बड़े बावल में बैटर तयार कर लेंगे oats flour, besan, rice flour और कुछ regular oats को एक साथ mix करेंगे अब इस mix में veggies के mixer को add कर देंगे और बचे हुए ingredients को भी डाल देंगे मेर्च, नमक, अदरक, अलसी और जीरा पाउडर इन सब को एक साथ अच्छे से mix करेंगे अलसी से चीला और भी healthy हो गया है अभी ए mix थोड़ा थिक है इसलिए इसमें पानी एट करेंगे जिससे चीले का बैटर स्मूध हो जाएगा और pouring consistency भी आ जाएगी अब तवे को गरम करके उस पर oil लगा देंगे बैटर को डाल कर इस्पून की help से फैला देंगे अब चीले के ऊपर थोड़ा सा oil डाल देंगे और गैस को मीडियम फ्लेम पर ही रखेंगे जिससे चीला अच्छे से सिख जाएगा बीच बीच में चेक करते रहेंगे अब हम चीला को पलट देंगे और दूसरी साइड से भी सिखने देंगे करीब दो से तीन मिनिट में चीला कम oil में अच्छे से सिख गया है टेस्टी और हेल्दी मिक्स वेजिटेबल्स ओटस चीला तयार है आप इसे टोमेटो सॉस और नारियल की चटनी के साथ गर्मा गरम सर्व करें ऐसी और भी टेस्टी और हेल्दी रेसिपी जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और यह रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं